Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सेल की तरफ से यहाँ पर कुछ वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है, जिसमें सिविल इंजीनियर्स के लिए आपको Deputy Engineer की पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, प्लस अदर ब्रांच वालों के लिए भी यहाँ पर ये पोस्ट रहने वाली है। तो उनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, जो भी यहाँ पर पोस्टें, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आदि मांगी गई है उनके बारे में। तो इसके लिए आप देखिए, सबसे पहले सेल के बारे में देखिए आप, तो सेल जो है, Central Electronics Limited is a government of India enterprises under the department of scientific and industrial research D S I R, ministry of science and technology के अंडर में इसका वर्क रहता है टोटल। बाकी चीज़ों के लिए आप डिटेल में यहाँ पर कंप्लीट देख सकते हैं इनकी प्रोफाइल को। आगे हम बात करें पोस्टों की, तो यहाँ पर जो भी पोस्टें दी गई है उनकी आपको डिटेल एंड जो यहाँ पर रोल रहने वाला है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर रहने वाली है ज्वाइनिंग के बाद किस तरह से वर्क आपसे करवाया जाएगा, एंड यहाँ पर क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस जो भी यहाँ पर पोस्टों के लिए मांगा गया है उनकी डिटेल आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो यहाँ पर हम बात करें जो Deputy Engineer की यहाँ पर जो पोस्टें थी सिविल इंजीनियर्स के लिए, बाकी अदर ब्रांच वालों के लिए उनकी यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे Deputy Engineer की सिविल से जो पोस्ट है यहाँ पर उसका यहाँ पर आपको रोल देखने को मिलेगा, किस तरह से उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर वर्किंग के दौरान रहेगी। प्लस यहाँ पर जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है उसमें आपके पास बी ई बी टेक की डिग्री आपके पास होनी चाहिए मिनिमम 55% पासिंग मार्क के साथ। इसके साथ ही 2 ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास सिविल वर्क में होना चाहिए, जो आपने कहीं भी अभी आपने वर्क किया हो तो उसका यहाँ पर मांगा गया है। प्लस यहाँ पर डिजायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर M E M tech degree civil engineering से आपके पास होनी चाहिए, तो वो डिजायरेबल में यहाँ पर ये चीज़ आपसे मांगी गई है। प्लस इसी तरह से यहाँ पर जो भी यहाँ पर अलग अलग पोस्टें आपको Deputy Engineer की और भी देखने को मिलेगी, जिसमें रेगुलर बेस पर भी है, बाकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी है, तो उनकी आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन प्लस बाकी चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर इसी तरह से देख सकते हैं। तो आगे हम बात करेंगे इन पोस्टों के लिए जो भी यहाँ पर एज एंड जो पे लेवल रखा गया है उनके बारे में। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो पे स्केल और जो पे मिलने वाला है यहाँ पर अलग-अलग पोस्टों के लिए, तो उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी यहाँ पर सीटीसी मिलेगा एंड जो यहाँ पर एज रखी गई है उनके लिए। तो यहाँ पर हम बात करें जो, जो Deputy Engineer है, यहाँ पर ऊपर आपको regular basic plus contract basic दो टाइप की यहाँ पर आपने जॉब देखी थी, तो दोनों का यहाँ पर जो सीटीसी रहने वाला है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। प्लस यहाँ पर जो एज लिमिट रखी गई है 31/5/2023 के अनुसार जो कि काउंट की जाएगी, वो यहाँ पर 30 साल यहाँ पर रखी गई है Deputy Engineer की पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। बाकी यहाँ पर अदर और भी जो पोस्टें हैं उनकी भी यहाँ पर आपको सीटीसी सैलरी जो पे लेवल एंड जो भी ईयर यहाँ पर मांगा गया है एज लिमिट वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी।
बाकी आपको यहाँ पर जो भी टर्म्स कंडीशन यहाँ पर रहने वाली है ज्वाइनिंग के बाद उनकी चीज़ों के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे इस पोस्ट के लिए और किस तरह से आपको यहाँ पर सबमिट करनी है एप्लीकेशन वगैरह उनकी डिटेल आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ये ऑफलाइन बेस पर यहाँ पर रहने वाली है, जहाँ आपको अपनी एप्लीकेशन सेंड करनी होगी स्पीड पोस्ट के द्वारा। इनकी जो डेट दी गई है 10 जुलाई 2023 से पहले पहले आपको इस पोस्ट के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मांगे गए हैं उनकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ हो गया, जिसको आपको पेस्ट करके सेल्फ अटेस्टेड करके सारी कॉपी, डिग्री वगैरह, सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आदि जितनी भी चीज़ें हैं सब आपको एनवलप करके इनके जो बताए गए एड्रेस पर आपको भेज देनी है। इसके साथ ही आपको एक बैंक ड्राफ्ट जो आपकी फ़ीस रहेगी उसके रूप में आपको पाँच सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट यहाँ पर सेंड करना होगा। एंड यहाँ पर जो ये बैंक ड्राफ्ट आप भेजेंगे जो फीस है ये यहाँ पर एस टी एस सी वाले कैंडिडेट्स को नहीं देनी है, बाकी ये U R category, general category के स्टूडेंट्स के लिए ही वो रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर जो एज में जो रिलैक्सेशन रहते हैं उनकी डिटेल भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। गवर्नमेंट के रूल्स एंड टर्म्स कंडीशंस के हिसाब से जो भी कैटेगरी वाइज यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन मिलते हैं वो भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो आप इसके लिए अपनी अगर आप एलिजिबल हैं तो अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सभी रेडी कर लें और सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह को इनके बताए अनुसार उनको सही तरीके से मैनेज करके किस तरह से कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको किस तरह से सेंड करने हैं आदि जो भी चीज़ें दी गई है उन सबको आपको इनके बताए गए एड्रेस पर 10/7/2023 से पहले पहले सेंड कर देना है। ये इनकी लास्ट डेट है। इस तारीख से पहले ही आपका स्पीड पोस्ट से जो आपका कोरियर है वो इनके पास पहुंच जाना चाहिए। बाकी चीज़ों के लिए आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके अच्छी तरह से इसे रीड आउट कर लें। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन का जो फॉर्मेट है वो आप नोटिफिकेशन के साथ भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकेंगे। तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड करके इसको आप फिल कर सकते हैं जो जो चीज़ें यहाँ पर मांगी गई है। एंड यहाँ पर जो चीज़ें आपको अटैच करनी है उनकी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो इस तरह से आप इस फॉर्म को डाउनलोड करके अच्छी तरह से सोच समझकर जो भी चीज़ें यहाँ पर मांगी गई है सभी तरह से आपकी तैयारी परफेक्ट करके आप इनके एड्रेस पर यहाँ पर सेंड कर दें। बाकी आपकी कोई क्यूरी रहती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से new job update and vacancies के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन करें। सारे सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद।